नमस्कार मित्रों, this is me Jai Singh this side. पाँच मिनट पाँच बजे की क्लास में आज हम देखेंगे टॉपिक गुड पेरेंटिंग। एक अच्छी पेरेंटिंग क्या होती है उसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही अच्छी पेरेंटिंग का प्रभाव बच्चों पर किस प्रकार से पड़ता है और वह भविष्य में किस प्रकार से उसे इनकलकेट करते हुए, इम्प्लीमेंट करते हुए एक गुड समैरिटन बनते हैं, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। समाज में बलात्कार, हत्या, चोरी, बेईमानी जैसी जो तेजी से फैल रही हैं, इसके पीछे कई कारण हैं, लेकिन अगर सुधार का काम घर से ही शुरू हो जाए तो शायद समाज में ऐसी घटनाएँ कम हो जाएँगी। दरअसल आधुनिक युग में माता-पिता का पूरा ध्यान करियर पर केंद्रित हो गया है। वे बच्चों को समय नहीं दे पाते, इसलिए बच्चों में कुछ नैतिक मूल्यों का अभाव है जो केवल माता-पिता ही सिखा सकते हैं। माता-पिता को बच्चों को सही रास्ते पर ले जाने का काम सौंपा गया है। उन्हें अपने बच्चों को बचपन से ही कुछ ऐसी बातें सिखानी चाहिए जिसे वे जीवन भर याद रखें। उनके कदम कभी भी गलत दिशा में नहीं जाने चाहिए। बचपन में बच्चों को सिखाए गए पाठ उनके जीवन की बुनियादी मूल्य बन जाते हैं जो उनके व्यक्तित्व और आदतों को आकार देते हैं। हमने कहा है, हमने सुना है कि जिस प्रकार से घर का माहौल होता है बच्चे उसी परिवेश में ढलते हैं, तो ये बात बिल्कुल वहाँ पर सटीक बैठती है। ये दस महत्वपूर्ण बातें हैं जो माता-पिता को अपने बच्चों को छोटी उम्र में सिखानी चाहिए। तो सबसे पहले माता-पिता को अपने बच्चों में क्षमा और सहनशीलता के गुण विकसित करने चाहिए। क्षमा और सहनशीलता के गुण विकसित करने चाहिए। यदि कोई बच्चा आपके बच्चे के साथ दुर्व्यवहार करता है तो उसे बताएँ कि वह उसके साथ दुर्व्यवहार ना करे, इसके बजाय उसे माफ कर दे। दूसरों की गलतियों को माफ करने और उनकी राय को सहन करने से सामाजिक जीवन में शांति और सद्भाव बनाए रहने रखने में मदद मिलती है। ईमानदारी, हालाँकि बच्चे बचपन में ईमानदार होते हैं, लेकिन धीरे धीरे उनमें झूठ बोलने की और बहाने बनाने की आदत विकसित हो जाती है। तो आपको अपने बच्चों को कम उम्र में सही, ईमानदार, सच्चाई का महत्व सिखाना चाहिए। इससे उन्हें एक विश्वसनीय और जिम्मेदार व्यक्ति बनने में मदद मिलती है। आदर और सम्मान, अगर बच्चों में दूसरों के प्रति सम्मान और आदर की भावना हो तो वह किसी के साथ भी अच्छे रिश्ते बना सकते हैं और वह रिश्ते देरी तक साम्यता के साथ चलते हैं। वे समाज में अच्छी तरह से घुल मिल सकते हैं। जब वे बड़े होंगे तो उनमें अहंकार नहीं आएगा। बच्चों को बड़े और बच्चों के साथ प्यार और सम्मान से पेश आने की आदत सिखाएँ। समय की पाबंदी, समय की पाबंदी जीवन में अनुशासन और ज़िम्मेदारी की भावना पैदा करती है। अनुशासन और ज़िम्मेदारी की भावना पैदा करती है। बच्चों को अपना काम समय पर पूरा करने, स्कूल और गतिविधियों के लिए समय पर तैयार करने का जो है आदि बनाती हैं। सभ्यता, विनम्रता बच्चों को सिखाती है कि दूसरों के प्रति उदार और सहयोगी होना महत्वपूर्ण है। आत्मनिर्भरता, अगर हम बात करें तो आत्मनिर्भरता बच्चों को अपने निर्णय स्वयं लेने, और आत्मविश्वास पैदा करने की अनुमति देती है। बच्चों को अपना काम करने दें, जैसे खुद को तैयार करना, अपना बैग पैक खुद करना, होमवर्क करना और अपना सामान सुरक्षित रखना। तो ये सारे जो हैं उसमें सेल्फ की भावना डेवलप करती हैं बच्चों में। अनुशासन एवं स्वच्छता, बच्चों को साफ सफाई का महत्व समझाएं, अनुशासन के बारे में भी बताएं, उन्हें बताएं कि ये दो चीज़ें उन्हें एक सफल इंसान बनाने में मदद करेंगी। बच्चों को अपने कमरे की सफाई, बच्चों को अपने कमरे की सफाई, हाथ धोने और समय पर बिस्तर जाने जैसी आदतें विकसित करने से के लिए प्रोत्साहित करें। आरोग्य और स्वास्थ्यता, बच्चों में फिटनेस के प्रति जागरूकता पैदा करें, उन्हें स्वास्थ्य का महत्व बताएं। जब वे फिटनेस पर काम करते हैं तो उनके शरीर दिमाग को ठीक से काम करने में मदद करने के लिए उन्हें खेलों में भाग लेने, सही खान पान और नियमित व्यायाम करने के फायदे बताएं। कृतज्ञता और धैर्य, बच्चों को धैर्य रखना सिखाएं। हम बात कर रहे हैं जल्दबाजी से होने वाले नुकसान के बारे में। आभार व्यक्त करना भी सिखाएं। बच्चों को हर दिन एक चीज़ के लिए धन्यवाद कहने की आदत डालें, भले ही वह कोई छोटी चीज़ क्यों ना हो। तो ये कुछ सामान्य सी दस बातें थी जिसे हमने चर्चा की कि बच्चों में इस प्रकार से डेवलपमेंट होना चाहिए। बिहेवियर के साथ साथ उन्हें धैर्य, पेशेंस रखना और साथ ही साथ यह सारी जब व्यवहार में वह लाएंगे तो बढ़ती उम्र के साथ उनमें यह व्यवहार एक सामाजिक मनुष्य की जो कल्पना है वह साकार हो पाएगी। और क्या गुण होने चाहिए आप कमेंट में बता सकते हैं। चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह की जानकारी हम आपके लिए लाते रहते हैं। Have a great day. जय हिंद।